तो अभी हम ध्यान में पिर्वेश के लिए तयार होंगे, कुछ बातें समझ लें सुहे के ध्यान में हमने भस्रिका पराणयाम से ब्रीधिंग एक्सरसाइस से शुरू किया था इस समय हम ब्रीधिंग एक्सरसाइस में लिए करें मंत्र से शुरू करेंगे मंत्र के बारे में समझें जितने भी प्रितार की साउंस हैं उनमें संगीत की धनी, संगीत की साउंस ऐसी है जो कि तुरंद हमारे मन पर प्रफाव डालती है हमारे मन स्थिती पर तुरंद प्रफाव डालती है संगीत की धनी जब मंत्र के स्वर्व संगीत बद्ध होकर लैबद्ध होकर एक सर्टन फ्रिक्वेंसी पर जब वाइप्रेट होते हैं हमारी ब्रेन बेप्स को वो प्रफाविद करते हैं हमारी ब्रेन बेप्स को प्रफाविद करते हैं वो मंत्र के स्वर्व वो लैबद्ध होकर वो हमारी स्पाइनल कॉर्ट में से प्रिसारित होते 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 हमारे आर्टोमेटिक नर्वस सिस्टम पर अपना प्रफाव डालते हैं वो नर्वस सिस्टम जो कि हमारी हार्ट रिदम को हमारे लट प्रेशर को हमारे मस्कुलर फंक्शन को हमारे मेटाबोनिजम को और दूसरे जो इंपॉर्टेन फंक्शन है उन सब को रेवलेट करता है तो मंत्र बहुत ही इंपॉर्टेन फैक्टर है ध्यान के इस प्रियोग में मंत्र न इस अपvisorasus ल्यक्शन के यह को समय को मंत्र इस अपरे इव शुड्रेव शुदू नřी, जुडान को मंत्र थीफोच्व चौंस्व हाउ को इस अंप गाहले, मौन कोई 1990 1000 1000 फैक्शन कोनीक्शन,. आजकोफे दिस back ли?」 When the mantra sings in your ear, when you listen the mantra through your ear, its power enters, strength your nervous system. एक आंदोलन सा पैदा होता है आपके नर्वस सिस्टम में, एक आंदोलन सा पैदा होता है आपके हार्ड में, श्ट्रिंग, and you feel falling silent in yourself, अपने भीतर आपे मौर को उतलता हुआ महसूस लगते हैं. मंत्र, जब उस मौन को आपके भीतर पैदा करता है, उस मौन में आप अपनी इनर वाइस को, तब वाइस आप कॉंशनेस को आप सुनने में समर्थ हो पाते हैं. हम अपने इनर वाइस को, तब वाइस आप कॉंशनेस को इसलिए ही नहीं समझ पाते हैं. क्योंकि हम बाहर के शोर में बहुत ज्याधा इंवार्ब होते हैं, बाहर के शोर के बढ़े से हमको वो इनर वाइस सुनाई नहीं करते हैं. तो मंत्रु इस बहुत प्रेम के साथ, बहुत सनमान के साथ, और फीलिंग के साथ करना चाहिए. मंत्र के बाद जब हम मौन ध्यान में बैठेंगे, तो सुहें की तरह से ही अपनी शांस की उपर फोकस करेंगे.